इस सेगमेंट में हम लोग डिस्कस करेंगे optical path retardation and lateral shift of fringes के बारे में। इस ये पूरा टॉपिक दो भाग में है। एक है Optical Path Retardation, यानी जो प्रकाशीय पथ है उसके रास्ते में किसी प्रकार का रिटार्डेशन का मतलब होता है बाधा लगाना, और दूसरा इसमें टॉपिक है Lateral Shift of Fringes, यानी पूरे फ्रिंज पैटर्न का लेटरली शिफ्ट कर जाना। ठीक, तो ये जो टॉपिक है ये interference के टॉपिक से ही जुड़ा हुआ है, जैसा कि आप लोग जान भी रहे हैं, अभी हम लोग interference पढ़ रहे हैं। तो interference की घटना में आप लोग जानते हैं कि जो प्रकाश का व्यतिकरण होता है उसमें हमें कम से कम दो प्रकाश तरंगों की आवश्यकता होती है, और वो दोनों प्रकाश तरंग जो हैं वो मोनोक्रोमेटिक एंड कोहेरेंट होने चाहिए। ठीक, तो अब यहाँ पे ये डायग्राम आप लोगों को पिछले टर्न पे भी देखे थे कि यहाँ पे मान लीजिए एक यहाँ पे सोर्स S1 है और दूसरा सोर्स S2 है। अब ये दोनों लाइट सोर्स मोनोक्रोमेटिक और कोहेरेंट है, यानी एक वर्णी कला संबद्ध प्रकाश स्रोत है। अब इन दोनों से जो दोनों तरंगे चलेंगी, प्रकाश तरंगे, ये तरंगे यहाँ इस स्क्रीन पर आपस में व्यतिकरण करती हैं, यानी interference करती हैं, तो इस स्क्रीन पे हमको interference पैटर्न दिखाई देता है। इन जनरल होता क्या है कि अगर आप यहाँ पे पहले इसको भूल जाइए, ये जो एक टी थिकनेस का यहाँ पे एक ग्लास प्लेट आपको दिखाई दे रहा है जिसको रिटार्ड किया गया है ऑप्टिकल पाथ को, इसको थोड़ी देर के लिए भूल जाइए। मान लीजिए ये लाइट यहाँ से सीधा चला और ये यहाँ पे आया, या फिर कहीं पे भी मान लीजिए यहाँ सेंटर में यहाँ पे आया, तो जो interference पैटर्न बनता है उसमें जनरल पैटर्न ये होता है कि मिडिल में यहाँ पे ब्राइट फ्रिंज बनेगा, उसके बाद डार्क फ्रिंज, फिर ब्राइट डार्क, ऐसा एक फ्रिंज का पैटर्न मिलता है। ठीक, ऐसा पैटर्न मिलता है। अब हम लोग क्या करते हैं कि Optical Path Retardation करते हैं, मतलब हम लोग एक जो यहाँ पे लाइट है, जैसे ये S1 से जो ये लाइट चला है, इसके रास्ते में हम लोग एक ग्लास, ट्रांसपेरेंट ग्लास प्लेट, यानी पारदर्शी कोई कांच का टुकड़ा रखेंगे, मान लीजिए उसका थिकनेस है टी, तो इसका पूरा क्या प्रभाव पड़ेगा। देखिए इसमें पहली बात कि जिस प्रकाश, जिस लाइट के रास्ते में ये ग्लास प्लेट रखा जाता है उसी की ओर पूरा का पूरा फ्रिंज पैटर्न शिफ्ट कर जाता है। नहीं समझ में आया पहले, ठीक है, इसको अच्छे से समझ। देखिए पहले किसी भी प्रकाश, किसी भी लाइट के पाथ में कोई भी ट्रांसपेरेंट मटेरियल रखने की जो प्रक्रिया है उसको बोला जाता है Optical Path Retardation. क्योंकि ये जो टी थिकनेस तक ये ग्लास का जो टुकड़ा आपने रखा है, कांच का टुकड़ा, इतने दूरी में जो ये लाइट है उसका पथ स्लो हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि आप जानते हैं अगर इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू है तो इतने दूरी में जितने थिकनेस का ये टी है, थिकनेस का ये ग्लास प्लेट है, उतने दूरी में इसका ऑप्टिकल पाथ कितना हो जाएगा, म्यू इंटू टी, यानी इतने दूर में जो लाइट है वो थोड़ा स्लो हो जाएगा, यानी लाइट के पथ में एक प्रकार का रिटार्डेशन यानी बाधा उत्पन्न हो गया।
तो इसका प्रभाव ये होता है ना कि जो भी फ्रिंज पैटर्न बना है वो उसी लाइट की ओर शिफ्ट हो जाता है जिस लाइट के पाथ में वो कांच का टुकड़ा या ग्लास प्लेट रखा गया है। जैसे अगर ये ग्लास प्लेट दूसरे लाइट के पाथ में रखा गया होता तो दूसरे लाइट की पाथ की ओर शिफ्ट करता, यानी नीचे की ओर। तो ये आपको दिखाई कैसे देगा, ये इस तरह से दिखाई देगा। मान लीजिए जब ये ग्लास प्लेट नहीं रखा था तो जो सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज बना था वो आर पोजीशन पे बना था। जैसे ही इस लाइट के पथ में ये टी थिकनेस का हम ग्लास प्लेट रखेंगे तो ये जो सेंट्रल जो ब्राइट फ्रिंज जो आर पोजीशन पे बना है ये शिफ्ट होके आर डैश पे चला जाएगा, ऊपर की ओर लेटरली शिफ्ट हो जाएगा और पूरा का पूरा फ्रिंज पैटर्न ही ऊपर की ओर शिफ्ट कर जाएगा। समझ में आया? यानी Optical Path Retardation के कारण जो पूरा फ्रिंज पैटर्न है वो लेटरली शिफ्ट कर जाता है, या तो ऊपर की ओर नीचे की, या नीचे की ओर। नीचे की ओर कब शिफ्ट करेगा? अगर वही मैंने बताया कि यही अगर ग्लास प्लेट हम लोग इस लाइट सेकेंड लाइट के पाथ में रखेंगे तो चूंकि ये एस टू यहाँ नीचे की ओर है तो इस केस में ये फ्रिंज पैटर्न लेटरली नीचे की ओर शिफ्ट कर जाता। अब बात समझ में आया ना? तो यहाँ पे ये डायग्राम आपको समझ में आ गया, ठीक। यहाँ पे टू डी क्या है, S one source S one और एस टू के बीच का डिस्टेंस है और सोर्स और स्क्रीन के बीच की दूरी कैपिटल डी है, ठीक। पहले आर पोजीशन पे सेंट्रल मैक्सिमा बना था, सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज, लेकिन जैसे ही ये इस ग्लास प्लेट को रखा गया ब्राइट फ्रिंज कहाँ पे शिफ्ट हो गया, आर डैश पे। तो मान लेते हैं पूरा का पूरा जो फ्रिंज पैटर्न है वो एक्स नॉट दूरी शिफ्ट हुआ। समझ पा रहे हैं? एक्स नॉट क्या है, Lateral shift. इसी का हमें वैल्यू निकालना है, ठीक, कि जब T thickness and mu refractive index का ग्लास प्लेट किसी भी एक लाइट के पाथ में रखा जाएगा तो उस प्रक्रिया में पूरा का पूरा फ्रिंज पैटर्न कितना दूरी शिफ्ट करेगा उसी का हमें वैल्यू निकालना है एक्स नॉट का। समझ में आया? आप डायग्राम समझ में आ गया? अब इसको नोट्स देख लीजिए। बोल रहे हैं when a thin transparent plate is introduced in the path of one of two interfering beams then the optical path of that beam is retarded and it is known as optical path retardation. In this process, the entire fringe pattern is shifted towards the beam in, in the path of which plate is introduced. This shift of entire fringe pattern is known as lateral shift of fringes. यानी जब व्यतिकरण करने वाले दो प्रकाश तरंगों में से किसी एक प्रकाश तरंग के रास्ते में कोई पतले पारदर्शी प्लेट को रख दिया जाता है तो उस प्रकाश तरंग का प्रकाशीय पथ बाधित हो जाता है। इस घटना को Optical Path Retardation कहते हैं। इस प्रक्रिया में पूरा फ्रिंज पैटर्न उस प्रकाश तरंग की ओर विस्थापित हो जाता है जिस प्रकाश तरंग के रास्ते में पारदर्शी प्लेट रखा गया था। इस घटना को Lateral Shift of Fringes कहते हैं।
ठीक, अब यही यहाँ पे डायग्राम है, मैंने डायग्राम आपको समझा दिया है पूरा, और इसमें क्या निकालना है ये भी मैंने समझा दिया है। अब आगे बढ़ते हैं। Let S one and S two be two coherent monochromatic light source, R is the position of central bright fringe. Let a thin glass plate of thickness T and refractive index mu is introduced in the path of S one light beam and hence in the path S one P the fringe must shifted upward. Let the central fringe shifted to, uh, to position R dash at, at this position. मान लेते हैं सेंट्रल फ्रिंज जो है अब वो कहाँ पे शिफ्ट हो गया, आर डैश पे। अब एक बार और डायग्राम पे आइए। अगर ये ग्लास प्लेट न रखा गया होता, ये, ये न होता, तो यहाँ पे देखिए एस वन, यहाँ एस वन आर और एस टू आर ये दूरी बराबर होता और आर पोजीशन पे हमको क्या मिलता, सेंट्रल मैक्सिमा मिलता, सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज मिलता। अब चूंकि यहाँ पे टी थिकनेस का यहाँ पे ग्लास प्लेट रख दिया गया जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू है, तो अब ये, ये जो फ्रिंज है आर वाला वो कहाँ पे शिफ्ट हो गया, आर डैश पे। तो ऐसे में अब जो एस वन आर डैश और जो एस टू आर डैश होगा वो बराबर होगा। समझ में आया? एक बार फिर से मैं बना दे रहा हूँ। अब जो नया पैटर्न बनेगा वो इस तरह से बनेगा, ये और इस वाले के पाथ में ये यहाँ पे ये ग्लास प्लेट होगा। तो S one into R dash यानी ये वाली दूरी एस वन आर डैश बराबर एस टू आर डैश होगा। ठीक वही चीज़ यहाँ पे लिखा है, क्योंकि वहाँ पे मैक्सिमा बन रहा है ना, तभी ये तभी संभव है जब ये कंडीशन फुलफिल हो। ठीक, इसको यहाँ पे मैंने ये मेंशन कर दिया है शॉर्ट में कि एस वन एस टू दो कला संबद्ध एक वर्णी प्रकाश स्रोत है। जब टी मोटाई तथा म्यू अपवर्तनांक का कोई पारदर्शी कांच का टुकड़ा एस वन प्रकाश के रास्ते में रखा जाता है तो बिंदु आर पर बनने वाला दीप्त फ्रिंज ऊपर की ओर विस्थापित होकर बिंदु आर डैश पे चला जाता है। Now the path difference between S two P and S one P, तो दोनों के बीच का पाथ डिफरेंस निकालना है। ठीक, तो हम पाथ डिफरेंस निकालना आपको बताए हैं, जैसे यहाँ पे देख लीजिए, ये यहाँ पे कोई आर्बिट्रेरी पॉइंट पी पे हम लिए हैं, तो ये एस टू पी मान लीजिए यहाँ पे ये सौ मीटर है और ये एस वन पी मान लीजिए अस्सी मीटर है, तो ये कितना हो जाएगा पाथ डिफरेंस, सौ माइनस अस्सी। तो उसी तरह हम पाथ डिफरेंस निकालेंगे, लेकिन ये बीच में टी थिकनेस का ये है ग्लास प्लेट, तो इसमें जो ये चली गई दूरी है वो अलग से हम लोग मेंशन करेंगे। समझ में आया उसको कैसे मेंशन करेंगे, यहाँ पे देखिए एस टू पी, यहाँ पे इसको निकालेंगे हम लोग एस टू पी माइनस, तो पहले हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे S one, S one P पूरा घटा देते हैं। ठीक है, एस वन पी पूरा हम लोग डायरेक्ट यहाँ पे घटा देंगे एस वन पी, तो यहाँ से ये हम लोग घटा दिए। लेकिन एक बात ध्यान दीजिए, इसमें ये वाला जो पार्ट है इसको हमें कंसीडर करना पड़ेगा। तो पहले चूंकि जो एस वन पी लिए हैं इसमें ये पूरा यहाँ से यहाँ तक का कवर हो गया है, तो इसको हम लोग कंसीडर करने के लिए देखिए इसको कैसे करेंगे, एस टू पी से S one P minus T पहले घटाइए और उसमें म्यू इंटू टी ऐड कर दीजिए। ऐसा क्यों, ऐसा क्यों इसलिए किया जा रहा है कि देखिए हमें पाथ डिफरेंस जरूर ये निकालना है। यहाँ पे देखिए ये एस टू पी माइनस यहाँ पे एस वन पी जब हम करेंगे तो ये तो पूरा कंसीडर हो गया ना, लेकिन ये टी तक की जो दूरी है वो तो ग्लास प्लेट के अंदर चली गई है, तो पहले यहाँ से टी घटा दीजिए, तो एस, एस वन पी में से टी घट गया, लेकिन इतना वाला पाथ हमको इसमें ऐड करना पड़ेगा, इसका ऑप्टिकल पाथ अलग से ऐड करना पड़ेगा। तो प्लस यहाँ पे ये इतना दूरी चूंकि म्यू रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के ग्लास प्लेट के अंदर तय किया गया है, तो उसका ऑप्टिकल पाथ यानी उसका प्रकाशित पथ म्यू इंटू टी हो जाएगा, तो उसको हमें अलग से यहाँ म्यू इंटू टी जोड़ देना पड़ेगा। समझ में आया? यही चीज़ यहाँ पे किया गया है ये इक्वेशन। ठीक, एक बार फिर से समझा देता हूँ। एस टू पी, ठीक है, इसमें इस पथ पे नहीं था। एस वन पी में से पहले वो टी थिकनेस घटा दीजिए, क्योंकि वहाँ पे ग्लास प्लेट आ गया है तो उतना तो घटा दिए, लेकिन लाइट उसमें चल तो रहा है ना, तो जो टी थिकनेस में लाइट चल रहा है तो उतना ऑप्टिकल पथ कितना होगा, म्यू इंटू टी होगा, क्योंकि किसी भी मीडियम में जब लाइट चलता है तो उस मीडियम में उसका ऑप्टिकल पाथ उस मीडियम में की दूरी टी इंटू उस मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है। तो ये यहाँ पे हम लोग ऐड कर देंगे। ठीक, तो अब इसका पाथ डिफरेंस यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे ये देखिए, इसको सॉल्व करेंगे तो देखिए यहाँ पे सिंपल इक्वेशन को आप यहाँ पे ओपन कर दीजिए, ये आएगा S two P minus S one P और यहाँ पे mu minus one into T minus के साथ। ठीक, यहाँ से टी हम लोग कॉमन ले लेंगे। अब हम लोग जानते हैं जनरल थ्योरी जो हम लोग पढ़े थे interference का, तो S two P minus S one P कितना आता है, ट्वाइस एक्स डी बटे कैपिटल डी। ये आप लोग यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट में से इसको हम लोग ले लेंगे, इसको याद रखेंगे। तो अब यहाँ से जैसे ही इस वैल्यू को हम यहाँ पे रख देंगे तो पाथ डिफरेंस कितना आ गया, दिस माइनस दिस। अब यहाँ पे now condition for bright fringe, हम लोग जानते हैं ब्राइट फ्रिंज के लिए कंडीशन क्या होता है। ब्राइट फ्रिंज के लिए कंडीशन होता है, मान लेते हैं जो ब्राइट फ्रिंज है वो जो पॉइंट पी पे बना है वो एनथ ब्राइट फ्रिंज है, तो उसके लिए कंडीशन क्या होता है, path difference is equal to bright fringe के लिए वो एन इंटू लैम्डा होना चाहिए, path difference N into lambda होना चाहिए। तो ये पूरा path difference is equal to N into lambda. अब यहाँ पे एक्स एन क्या है, एनथ ऑर्डर का ये दीप्त फ्रिंज यानी ब्राइट फ्रिंज है, तो यहाँ से एक्स एन की वैल्यू निकाल लीजिए, तो ये एक्स एन की वैल्यू आ गई, क्लियर हो गया। अब हम लोग मान लेते हैं, चूंकि हमें शिफ्ट निकालना है, ठीक, तो अब हम लोग मान लेते हैं कि जब ग्लास प्लेट नहीं रखा गया था, जब ग्लास प्लेट नहीं रखा गया था तब कितना फ्रिंज, जो सेम जो एन ऑर्डर का फ्रिंज, ध्यान से समझिए बात को, नहीं, नहीं समझ पा रहे हैं तो सुनिए, यहाँ पे मैं डायग्राम बना रहा हूँ। देखिए यहाँ पे ये मान लीजिए यहाँ से ये इतनी दूरी पे ये एन ऑर्डर का फ्रिंज बना था एक्स एन। कब बना है? जब वो थिकनेस टी थिकनेस का जो ग्लास प्लेट है उसको रख दिया गया तब। अगर उस ग्लास प्लेट को न रखा जाए तब हम लोग चेक कर लेते हैं कि वो कहाँ पे बना था वो फ्रिंज, एनथ ऑर्डर का जो फ्रिंज है। तो टी बराबर जीरो रख देंगे इसी इक्वेशन में, तो जो एक्स डैश एन आएगा कुछ ना कुछ यहाँ पे आएगा। ये वो दूरी है फ्रिंज की जब उस ग्लास प्लेट को हटा लिया गया है। तो एक इक्वेशन तब के लिए है जब ग्लास प्लेट नहीं रखा गया था, और एक इक्वेशन तब के लिए है जब ग्लास प्लेट रखा गया था। तो दोनों हम निकाल लेंगे, तो दोनों को जब घटा देंगे तो हमें Lateral Shift मिल जाएगा। तो वही हम लोग यहाँ पे करने वाले हैं। एक तो ये इक्वेशन आ गया जब ग्लास प्लेट टी थिकनेस का रखा गया था। दूसरा, इसी इक्वेशन में टी बराबर जीरो रखिए तो जो एनथ ऑर्डर का जो ब्राइट फ्रिंज बना है आर पॉइंट आर जो है मिडिल पोजीशन से, वो एक्स डैश एन ये आ जाएगा। ये तब के लिए है जब उस ग्लास प्लेट को नहीं रखा गया था। तो अब इन्हीं दोनों इक्वेशन को हम घटा देंगे तो हमारा Lateral Shift मिल जाएगा। तो यहाँ से आ जाएगा the lateral shift of nth bright fringe is x naught equal to x n minus x dash n. इसको घटा लीजिए, सिंपल इक्वेशन है। यहाँ पे हमारा आ जाएगा Lateral Shift एक्स नॉट का फॉर्मूला। इसको आप लोग याद रखेंगे, capital D by two D mu minus one into T. अब इस इक्वेशन में एक अच्छी बात यह है कि this equation is independent of n, यानी इसमें एन का फैक्टर नहीं है। इसका मतलब जो पूरा फ्रिंज पैटर्न जो डिस्प्लेस्ड होता है लेटरली, वो सभी ऑर्डर का फ्रिंज समान दूरी से डिस्प्लेस होता है, ठीक है, क्योंकि एन का फैक्टर इसमें नहीं है। नोट में कुछ पॉइंट देख लेते हैं। In this shifting of fringe the fringe width remains same, माने ये जो फ्रिंज का शिफ्ट होता है इसमें फ्रिंज का विड्थ नहीं चेंज होता है। तो इसको चेक करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, एक्स एन वाला फॉर्मूला हम लोग ले लेते हैं और एक और इसी फॉर्मूले में एन बराबर एन प्लस वन रख के एक्स एन प्लस वन वाला भी ब्राइट फ्रिंज निकाल लेते हैं। माने ये एनथ ऑर्डर का ब्राइट फ्रिंज के लिए है और ये N plus one th order के ब्राइट फ्रिंज के लिए है। तो फ्रिंज विड्थ कैसे निकलेगा, एक्स एन प्लस वन वाले में से एक्स एन घटा दीजिए तो फ्रिंज विड्थ बीटा आ जाएगा और आप लोग पाएंगे कि बीटा यानी फ्रिंज विड्थ का ये वही फॉर्मूला आ रहा है जो डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट में आया था। यानी इस पूरे प्रक्रिया में, Lateral Shift के प्रक्रिया में फ्रिंज की मोटाई नहीं बदलती है। अब इसका हम लोग एक एप्लीकेशन देख लेते हैं कि ये जो Lateral Shift of Fringes है, ये जो हम लोग थ्योरी पढ़ रहे हैं इसका एप्लीकेशन क्या है, क्योंकि इस पर न्यूमेरिकल पूछा जाता है। सबसे इसका बेहतरीन एप्लीकेशन ये है कि इस, इस एक्सपेरिमेंट के द्वारा, यानी Lateral Shift of Fringe experiment के द्वारा आप लोग किसी अननोन थिकनेस के ग्लास प्लेट की मोटाई निकाल सकते हैं।
माने वो जो ग्लास प्लेट हम लोग टी थिकनेस का रखे थे, मान लीजिए उसका मोटाई हमें नहीं पता है और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पता है, तो हम लोग उससे उसका थिकनेस निकाल सकते हैं। और एक और एप्लीकेशन, अगर कोई ग्लास प्लेट का हमको थिकनेस पता है तो उस ग्लास प्लेट का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी इस फॉर्मूले से निकाल सकते हैं, जो कि इसका बहुत ही इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है। तो फॉर्मूला बना लेते हैं। देखिए ये एक्स not lateral shift का ये फॉर्मूला आया है और हम लोग जानते हैं फ्रिंज विड्थ का फॉर्मूला ये होता है। तो यहाँ से beta by lambda equal to निकालेंगे तो capital T D by two D आएगा। तो यहाँ पे इसके जगह पे हम लोग बीटा बाई लेमडा रख देते हैं, तो एक और फार्मूला हमारे सामने आ गया, X naught equal to beta by lambda mu minus one into T. अब आप इसमें देखिए सारे पैरामीटर एक्सपेरिमेंटली निकाले जा सकते हैं। जैसे बीटा क्या है, फ्रिंज विड्थ, तो फ्रिंज विड्थ हम लोग एक्सपेरिमेंटली कैलकुलेट कर सकते हैं। लैम्डा क्या है, उस लाइट का वेवलेंथ जो कि हमें पता रहता है। यहाँ पे है म्यू और यहाँ पे है टी, यही दो अननोन फैक्टर हैं। तो अगर आपको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पता है तो इसी फॉर्मूले से आप थिकनेस निकाल सकते हैं उस ग्लास प्लेट का, और अगर आपको थिकनेस पता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स नहीं पता है तो सेम फॉर्मूले से आप यहाँ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का फॉर्मूला बना सकते हैं। यानी आप लोग एक काम करिए, ये मेन फॉर्मूला याद रखिए Lateral Shift का। इस फॉर्मूले से आप लोग म्यू और टी दोनों का इक्वेशन निकाल सकते हैं। और मैं बार-बार बोल रहा हूँ, इस पर न्यूमेरिकल भी बहुत बार पूछा गया है, समझ में आया। इसका सबसे ये बेहतरीन एप्लीकेशन है, ठीक। तो यही, अ, यहीं तक ये टॉपिक है Lateral Shift of Fringes। तो I hope आपको ये सेगमेंट पसंद आया होगा। मैं एक बार फिर से कह रहा हूँ, ये ज़रूर आप लोग फार्मूला याद रखिएगा, ठीक है। तो इस टॉपिक में हमने ये पढ़ा optical path retardation and lateral shift of fringes, ठीक। सिंपल टॉपिक था, कोई दिक्कत नहीं है, समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया।